गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे न्यायक सक्रियता न्यायक सक्रियता भारती सविधान या भारती राजनितिक फ्रवस्ता में एक नई आउधारना है जिसका जिक्र सविधान में नहीं है इसका अर्थिया नहीं है कि इसके पूर्व भारत में नियाई-पाली का निश्क्रिय थी पहले भी सर्वुच नियायले तता उच नियायले ने एतिहासिक एवं सहासिक नेरने दिये हैं लेकिन वर्थमान में सविधान त्वारा प्यदत शक्तियों के पेयोग के साथ नियाएडिशों ने अधिक समीदना और ततपरता से जन सामाने के हित में पहल करने के नेने दिये हैं जन सामाने को नियाएपालिका में विश्वास दिलाने का प्रयास किया है नियाएक सक्रेता के अंतरगत किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों या स्वेम से भी संस्थाओं द्वारा न्यायले में भेजा गया प्रात्ना पत्र याचिका की रूप में स्विकार कर लिया जाता है यद्दिपी न्यायक सक्रियता की चुटपुट उधारन 1952 से ही देखने को मिले है लेकिन इस विस्टार को ठोस रूप में जस्टिस पी एंड भगवती के समय से दिया गया जस्टिस भगवती ने एक पोस्ट कार्ट पर की गई प्रात्ना को ही याचिका की रूप में स्विकार कर लिया था और तभी से न्यायक सक्रियता की प्रवर्ती प्रारूम हुई है। उन्होंने माना कि ये आउशक नहीं कि पीरित व्यक्ति ही अपने कश्ट निवारन के लिए न्याय पालिका में पहल करे। किसी अन्य समेद जील व्यक्ती द्वारा जन सामाने के हित में न्याय के लिए लगाई गई पुकाल या याचि का रिट बन सकती है भारतिय न्याय व्यवस्ता की यह आलूचना की जाती है कि यह खर्चिली है लंबी है इसलिए न्यायक सक्रियता यहां पर विशेश ग्रूप से महत्र प्राप्ति किया है तो हम देखेंगे न्यायक सक्रियता की कारण न्यायक सक्रियता का पहला कारण न्याय व्यवस्ता का जटल व्यखर्चिला होना है नैकेवल न्यायले में वर्षों तक मुकदमे चलते हैं बलकि वकीलों की भी जो मोटी फीस है उसके कारण आम जंता न्यायले की और मूँ करने की या न्यायले में मुकदमे वाजी करने क प्रयास नहीं करती तो न्याय व्यवस्था का जटल व्यखर्चिली होने के कारण न्यायक सक्रियता भारत में अधिक महत्व प्राप्त कर लिए इसके साथ हम देखते हैं कि न्याय व्यवस्था जटल खर्चिली होने के साथ ही साथ जो लंबे समय तक चलने वाली प्रक्रिया है जिसके कारण आने को बार मुकदमा दायर करने वाला व्यक्ति का जीवन समापत हो जाता है परन्तु मुकदमे का समाधाद नहीं होता अतय न्याईक सक्रियता ने विशेश महतो प्राप्त किया भारत में गरीबी है और आशिक्षा भी है गरीबी के कारण भी लोग न्यायलय की शरण नहीं लेना चाते और लोगों के एशिक्षित होने के कारण भी उन्हें विधी की पर्याप्त जानकारी नहीं होती विधी के जानकारी नहीं होने के कारण भी वे न्यायलय की शरण नहीं लेते या भाग्ये के भरोसे अत्याचार को अन्याय कश्टों को जेलते ही चले जाते हैं अन्य विक्ति या संस्ता अन्य को बार उनके कश्टों का समाधान करने के लिए नियायले में डिट या याची का दायर करते हैं इसके साथ ही साथ कारेपालिका द्वारा सवेधानिक दायरतों निभाने में फिवलता हम इस बात को या इस क प्रटू सत्य को ऐसी कार नहीं कर सकते कि भारत में कारेपालिका के द्वारा अनेकों बार अपने सवेधानिक दायतों का निर्वा नहीं किया है। कारेपालिका नहीं चुकी अपने सवेधानिक दायतों का सही तरीके से निर्वा नहीं किया है। यह दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि कारेपालिका अपने दिन प्रति दिन के कार्यों के लिए संसत की प्रति तथा अपने अंतिम रूप से जनता की प्रति उत्तरदाई होती है। परणतु देश का यह दुर्भाग्य है कि कारेपालिका में बढ़ता जा रहा है। और नेता किसी-किसी ब्रेश्ट आरोट में लिप्त हैं। व्यवस्ता पिका और कारेपालिका अपने दायतों का पालन करने में विफल हो रही है। उन्होंने जन समस्याओं को टालने की प्रवर्टी को अपना लिया है। अपना दाई तो न्याइक पालिका को और सरकार की दूसरे कंदे पर रख कर वे जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहती हैं तो ऐसी इस्तिति में न्याइक सक्रियता और भी अधिक महतपूर हो जाती है तो चुकि प्यवस्तापिका कारेपालिका पर पर्याप्त नियंत्रन नहीं रख पा रही है और अपने कारेपालिका अपने नियन्यों को सही तरीकी से क्रियान्वित नहीं कर रही है इसके कारण भी नियाएक सक्रेता महत्पून हो रही है भारत में सर्वोच नियालेली बाल शमिकों से समंदित 10 दिसंबर 1996 को एक निर्णे दिया था जिसमें प्रती शमिक बालक को शतिपूर्ति देने का आदेश दिया तथा उनकी पुनर स्थापन के लिए कोश बनाने की आदेश दिये दिल्ली में यदि हम देखें तो मिलोवे उद्योगों के कारण जो पर्यावरन खराब हो रहा था लोगों को सामाने जीवन जीने में भी कठिनाई आ रही थी तो सर्वोच नियाले के द्वारा मिलोवे उद्ध्योगों को शहर के भार बेजने का जो नेने लिया गया वह प्रदूशन को रोपने के लिए लिया गया था ठीक, इसी तरह से हम देखते हैं कि ताज महल को प्रदूशन से सरक्षन देने के लिए नियाएक सक्रियता को हमें दिखाई देती हैं, तो ये प्रमु को कारण थे जिसके कारण की भारत में नियाएक सक्रियता का प्रारब हुआ या वै सक्रियरही अब हम देखेंगे नियायक सक्रियता से क्या-क्या भारती राजनेटिक विवस्था को खटनाई या बाधाओं का सामना जेलना पड़ रहा है उसमें पहला है अनावशक कारेभार भारत में हम देखते हैं कि नियायले के पास पहले ही बड़ी संख्या में मुकदमे विचारा दीन है जिन पर विचार नहीं हो पा रहा है जनता पहले से ही द्रस्त है ऐसे स्थिति में न्यायक सक्रियता के कारण न्यायले के कारियों में अनावशक रूप से व्रद्धी होती है और यह अनावशक कारभार उसके मौलिक कार्य की उपेक्षा या उसमें उसकी अवेजना होती है इसके साथ हम देखते हैं कि शक्ती प्रथक करण का सिद्धान्त ये मानता है कि व्यवस्तापिका कानून बनाएगी कारेपालिका लागू करेगी न्यायले उसकी व्याक्या करेगा पर उन्तु न्यायक सक्रियता के कारण शक्ती प्रथक करण का यह सिद्धान्त का खंडन होत और नयाय पाली का कारेपाली का व्यवस्तापिका के कारेशित्र में अतिक्रमर्ण करने लगती है। इसके साथ हम देखते हैं कि अनिकों बार लोग गैर महतपून विश्यों को भी नयायले में एक रिट्टी या याचिका की रूप में दायर कर देते हैं। जिससे जलित याचिका में बहुत अधिक व्रद्धी हुई है न्यायले के समय में काफ्य हुआ है न्यायले के दैनिक कार्य प्रक्रिया में बाधा उपन हुई है तो गैर महत्पूर्मामनों का न्यायले में याचिका के रूप में दायर होना भी न्यायक सक्रियता की आनुच पूरे नहीं उपा रहे हैं ऐसी इस्तिती में बहुत अतिक संख्या में जो याचिकाई दायर होती है उसके कारण न्यायले के दैनिक कारियों में बाधा उत्पन होती है अनेकों बार में देखते हैं कि जो जनहीत याचिकाई होती है इनका उद्धिश राजनितिक होता है अतारत सत्ता रूप दल को नीचा दिखाना होता है विरोधी सरकार की कारियों में अनाउट शक रूप से बाधाई उत्पन करने के लिए अपने राजनितिक उद्धिशों या अपने नहीत या संकीन स्वार्तों को पूरा करने के लिए याचिकाई दायर कर देते हैं इनके साती सातम देखते हैं कि नियाले भी इसकी आलुचना का एक कारण बना है नियाले के अनिकों परस पर विरोधी नेरने होते हैं स्वेम सरुच नियाले की या अलग-अलग नियाले की अलग-अलग नेरने रहे हैं इससे विधी के प्रती सविधान के प्रती आस्ता में कमी आती है एनिश्चित्ता बनी रहती है तो परस पर विरोधी नेरने की कारण भी कारणितिक सक्रेता आलुचना का कारण बना है और इसके साथ हम देखते हैं कि नियाय पालिक का सीधा हस्तशेप इस तापित हो गया है कारे पालिक व्व encouraged pada के कार्यों में इस सीधे हस्त शेप से कारे पालिक व्वेज पीका अपने कार्यों को सही तरीके से नहीं कर पा रही है और यह आमुचिना का कारण बना तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि भारत के अंदर न्याइक सक्रियता जो कि वर्तमान में एक विशेश या महत्पूर्ट पदती के रूप में हमें दिखाई देने लगी वह आलूचना का कारण बनी है पर तो इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि न्याइक सक्रियता का कुछ महत भी है इसने पहला है इसने कार कार्य पाली का अपने मूल कारियों के उपिक्षा कर रही थी समय पड़ हक दाइतुका निरवान कर रही थी विवस्ता प्रेका की द्वारा बनाए गए कानून को लागू नहीं कर रही थी वंत yapt कारेपालिका को सक्रिय बनाने में नियाएक सक्रियता का महतपूर योगदान रहा है इसके साती सातम देखते हैं कि लोगतंत्र की रक्षा के लिए भी यह ज़रूरी है कि नियाएपालिका निरंतर सजग रही और उसको सजग रखने नहीं के वल स्वयम सजग रहें वे कारेपालिका को भी सजग रखें इसलिए ननीपाल की वाल का कहना है कि यदि कारेपालिका सजग होती तो न्यायपालिका को सक्रिय होनी की आवशकता नहीं थी तो वर्तमान समय में जो निराशा की इस्तिती है जिसके दो ही विकल्प है या तो भारतिये लोकतंत को नश्ट होने दिया जाए या अनुचित इस्तितियों का उन्मूलन कर उन्हें नवजीवन प्रदान किया जाए चुकि पहला विकल्प विनाशकारक है दुद्दे विकल्प ही जीवन प्रेरक है जिसने के न्याएक सक्रियता को अधिक सक्रियत बनाया है इसके साती सातम अथार्थ न्याएक सक्रियता ने लोकतंत की रख्षा की है इसके साती हम देखते हैं कि न्याइक सक्रियता के भय से ब्रश्टाचार में भी कमी आई है कारेपालिका हो या प्रशाशन हो वे ब्रश्टाचार से डरने लगा है और जैसा कि कहा गया है कि न्याइक सक्रियता का की दवा के कारण प्रशाचन ये कारे पालिका के भिष्टाचार पर नियंतर लगा है इनके साथी साथ हम देखते हैं कि मानो अधिकारों की रख्षा के लिए भी न्याइक सक्रियता की आउशकता है गरीब अनपर या किसी भी कारण से विकलांग या अन्य कारण से कमजूर व्यक्ति जो कि स्वयम अपने मानो अधिकारों की रख्षा नहीं कर सकते उनके मानव अधिकारों की रक्षा करने में न्याइक सक्रियता ने महत्कुन योगतां दिया है तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि न्याइक सक्रियता एक ऐसा अस्त्र है जो यदि सही तरीकी से चलाया जाता है तो समस्याओं का समाधान करता है लेकिन उसका दुरूपयोग रादनितिक व्यवस्ता के लिए अनिकों कठिनायों कोत्पन कर देता है और इसलिए ये कहा गया है कि न्याइक सक्रेता अतिदिक सम्वेदन शील विशवस्तु है जिसका यदि समेदन शीलता के आधार पर कारे करता है तो वहर राजनितिक प्रिवस्ता के लिए विशेश रूप से लाभप्रत है और अनावशक सक्रेता पर रोक लगाने के लिए जनता को जागरूख एवं बुद्धी जीवी वर्गूख को प्यास करना चाहिए धन्यवाद जैहिन जै भारत